एक साथ झंडे को सलामी दो। एक साथ राष्ट्रगीत शुरू। जनगण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता, पंजाब
सिंध गुजरात मराठा द्राविड उत्कल बंगा, विंध्य हिमाचल यमुना गंगा, उच्छल जलधि तरंगा, तव शुभ नामे जागे, तव शुभ आशीष मागे, गाए तव जय गाथा। जनगण मंगल गायक जय हे भारत भाग्य विधाता। जय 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 हे।
भारत माता की भारत माता की
जय, जय, जय।
Thank you, everyone. Now, sir will speak some words. Please, sir.
धरती कॉम्प्लेक्स के सभी रहवासी, इस प्रभाग के नगर सेवक अनिल सावंत, मर्लिन डिसा, रुबीना सैयद, फातिमा गारे, सोसाइटी के सभी अहदेदारान, भाइयों बहनों और प्यारे बच्चों, आप सभी को आज के स्वतंत्र दिन की बहुत सारी शुभकामनाएं। इंडिपेंडेंस डे आप और हम सब बड़ी खुशियां मनाते हैं। जैसे ईद, दिवाली और क्रिसमस मनाते हैं, उस तरह से हम इंडिपेंडेंस डे की भी छुट्टी मनाते हैं। लोग लॉक वीक, लॉन्ग वीकेंड की प्लानिंग करते हैं कि इंडिपेंडेंस डे मंडे आ रहा है तो फ्राइडे से ही ऑफिस में छुट्टी ले लेते हैं कि मंडे को मैं बीमार होने वाला हूँ, और लॉन्ग वीकेंड पे चले जाते हैं। अच्छी बात है कि छुट्टी मनाते हैं, खुशी मनाते हैं, और खुशी में ही आदमी छुट्टी मनाता है और छुट्टी में ही खुशी मनाता है। मगर ये छुट्टी और ये खुशी आपको हमको आसानी से और बिना मूल्य नहीं मिली। इसके लिए बहुत बड़ी कीमत इस मुल्क के लोगों को और स्वतंत्र सेनानियों को देना पड़ी है। और स्वतंत्र मिलने के बाद, आज़ादी मिलने के बाद इस मुल्क का एक कुरान, बाइबल, गीता, गुरु ग्रंथ बनाई गई, जिसे हम कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं, जिसे डॉक्टर बाबा साहब भीमराव अंबेडकर साहब ने बनाया। दो साल दस महीने के अंदर वो कॉन्स्टिट्यूशन तैयार हुआ। और वो कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के लिए पार्लियामेंट के अंदर जो स्टॉलवर्ट्स लीडर्स थे, जिनकी तस्वीरें आज आप और हम हिस्ट्री की किताबों में देखते हैं, दफ्तरों में देखते हैं, उन तमाम लोगों ने दो साल दस दिन दस महीने तक के इस मुल्क के पार्लियामेंट के अंदर हर मुद्दे के ऊपर, हर इशू के ऊपर अपने विचार रखे, अपने व्यूज रखे और तब जाके ये कॉन्स्टिट्यूशन बना है। और इस कॉन्स्टिट्यूशन पे आधार पे इस देश की लोकतंत्र चलती है, न्यायपालिका चलती है और प्रशासन चलता है। आप जब भी कभी न्यूज़पेपर में पढ़ते होंगे, कोर्ट का कोई जजमेंट पढ़ते होंगे, तो उसमें आप देखते होंगे कि सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट ने article fifteen, article nineteen, article twenty, article other other different types के मुख्तलिफ आर्टिकल्स के बेस के ऊपर वो फैसले किए जाते हैं। और वो आर्टिकल्स बनाने के लिए, एक एक आर्टिकल्स बनाने के लिए अगर आप गूगल करेंगे और कॉन्स्टिट्यूशनल डिबेट्स के संदर्भ में अगर आप वहां पे देखेंगे तो आपको पता लगेगा कि एक आर्टिकल मतलब एक इश्यू के ऊपर कि अगर गुजरात राज्य बनाना है या अगर हिंदी भाषी इस मुल्क की नेशनल लैंग्वेज रखनी है तो इसके ऊपर कितने डिबेट्स हुए, कितनी चर्चाएं हुई, कितना डिस्कशन हुआ और तब जाके वो आर्टिकल बना। अब वो डिबेट और डिस्कशन करने वाले लोग कौन थे? वी पी मेनन थे, राधाकृष्णन थे, सरदार पटेल थे, पंडित नेहरू थे, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। आप नाम ले लीजिए इस तमाम वेटरन लीडर्स का, ये सारे लोग थे। एक एक आर्टिकल पे एक एक महीना रात रात भर इस कॉन्स्टिट्यूशनल के ऊपर जो है डिस्कशन हुआ, तब जाके कॉन्स्टिट्यूशन बना है। आज इस मुल्क के अंदर कॉन्स्टिट्यूशन को बाजू में रख करके काम करने का प्रयास किया जा रहा है। इस मुल्क के अंदर कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर जो है आंच आई हुई है। इस मुल्क के अंदर कॉन्स्टिट्यूशन में जो सर्वधर्म समभाव, secularism, United Republic of India का जो एक चित्र है उसको बदलने की प्रयास की जा रही है। इस मुल्क के अंदर आज पिछले पांच सालों में बेरोजगारी बढ़ी है, मगर यह सरकार रोजगार के ऊपर कोई बात करने तैयार नहीं है। पिछले छह महीने के अंदर सिर्फ मारुति इंडस्ट्री का छत्तीस टका सेल घटा है, बाकी के ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री का कम से कम पंद्रह से बीस टका सेल घटा है। I T industry में से लोगों को अनएम्प्लॉयमेंट जनरेट हो रही है, ट्रेडिंग इंडस्ट्री में से अनएम्प्लॉयमेंट जनरेट हो रही है, होटल इंडस्ट्रीज के अंदर से अनएम्प्लॉयमेंट जनरेट हो रही है। अनएम्प्लॉयमेंट कब होती है? जब मुल्क की तरक्की रुक जाती है, जब ग्रोथ रुक जाता है, और जब ग्रोथ रुक जाता है तब अनएम्प्लॉयमेंट आता है। रियल स्टेट के अंदर कई लोग हजारों हजार करोड़ रुपए के N P S N P S के ऊपर पड़े हुए हैं, करोड़ों करोड़ों हजार करोड़ रुपए के वहां पे जो है लोन्स हुए हैं। आज सरकार ने आर बी आई का B F C point interest rate घटाया। ये पता है आपको क्यों घटाया? क्योंकि स्टॉक मार्केट जबरदस्त नीचे गिर रहा था, उसको संभालने के लिए बचाया, उसको संभालने के लिए घटाया, ना कि आपके बैंक लोन के ऊपर आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट जिन्होंने लोन लिया है उनके ऊपर घटाने का काम नहीं हुआ है। तो ये सरकार जो है इकोनॉमिक रिफॉर्म्स के ऊपर, इकोनॉमिक रिफॉर्म्स पे, इस देश की तरक्की के ऊपर, जी डी पी आप रोज पढ़ते होंगे कि जी डी पी आधा टक्का कम हो गई, पौना टक्का कम हो गई, एक टक्का कम हो गई। तो ये जो ग्रोथ है, इस मुल्क का जो ग्रोथ है, एम्प्लॉयमेंट ग्रोथ है, इकोनॉमिकल ग्रोथ है, ये रुक गया है, ये थम गया है। और ये इसके ऊपर इनके पास कोई इलाज नहीं है, और इनके पास इलाज नहीं है, इसके लिए इस देश के अंदर अफरा तफरी का माहौल आपको हमको नजर आता है कि कभी ये मुद्दा ओपन हो रहा है, कभी वो मुद्दा ओपन हो रहा है, कभी पेंडोरा बॉक्स ओपन कर दिया जा रहा है ताकि लोगों का ध्यान बटा दिया जाए। अभी आप mira bhayander की बात ले लीजिए, mira bhayander की महानगर पालिका के ऊपर आठ सौ करोड़ रुपए का कर्जा पांच साल में हो गया है, आठ सौ करोड़, मगर उसके ऊपर कोई चर्चा नहीं। तो इसके लिए मैराथन की जा रही है, एक करोड़ रुपया खर्चा किया जा रहा है, लोगों की दिशा भूल की जा रही है। इस शहर के अंदर के गार्डन, प्लेग्राउंड, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स के रिजर्वेशन खत्म कर दिए जा रहे हैं और इस तरह की मनमानी कारबार mira bhayander के अंदर भी चल रहा है। हजारों हजारों करोड़ रुपए का भ्रष्टाचार इस शहर में भी हो रहा है, मगर लोगों की दिशा भूल किस तरह की जा रही है? तो बरसात में रास्ते का भूमि पूजन किया जा रहा है। बरसात में कभी रास्ता बनता है क्या? बरसात में गटर का भूमि पूजन किया जा रहा है, नामकरण किए जा रहे हैं। मतलब जो दिल्ली में होता है, जो महाराष्ट्र में होता है, वही mira bhayander में रिपीटेशन में सेम तरकीब से होता है। आपके पैसे का, आपके टैक्स का पैसा, जो आप लोग ऑलरेडी कचरे का पैसा, कचरा उठाने का पैसा जो है आपके टैक्स में इंक्लूडेड है, उसके बावजूद आपके ऊपर पांच सौ रुपया वापस गार्बेज कलेक्शन टैक्स लगा दिया गया है और आपके टैक्स में से पैसा इसलिए जमा किया जा रहा है ताकि भ्रष्टाचार बढ़े। पेपरों में आती है बात में, न्यूज में है कि पच्चीस टका टेंडर के अंदर कमीशन खाया जाता है, ये न्यूज पेपरों में आता है, पेपर में आती है बातें, रिजर्वेशन बदल दिया जा रहा है। तो ये इस तरह से काम mira bhayander में भी हो रहा है। आने वाले आपको इस चुनाव में सोचना पड़ेगा, फैसला करना पड़ेगा कि आपको काम करने वाले लोग चाहिए कि इस तरह से दिशाहीन जो लोग हैं, जिनको कोई शहर की दिशा पता नहीं है, इस राज्य की दिशा पता नहीं। अभी सातारा, सांगली, कोल्हापुर, सोलापुर, Konkan में कितनी बाढ़ आई है, हजारों हजारों करोड़ रुपए का नुकसान हुआ है, लाखों करोड़ का नुकसान हुआ है। पांच लाख लोगों को बेघर हो गए हैं, पीने का पानी नहीं है, सांड पानी, सीवरेज का जो पानी है वो पूरे शहर में पड़ा हुआ है। पाँच पाँच छः छः फीट पानी आज भी सांगली, सातारा, कोल्हापुर में भरा हुआ है। लाखों जानवर वहां पे मर गए हैं। मगर राज्य सरकार क्या कहती है कि हमको सिर्फ छह हजार चार सौ करोड़ रुपया चाहिए केंद्र सरकार से। पांच लाख लोगों को स्थानांतर किया गया है, उनका रहने का, खाने का, पीने का, पीने का पानी, जो जानवर मर गए हैं वो लाखों की तादाद में मर गए हैं, उनको डिस्पोज ऑफ करना है। इसके लिए कितने पैसे लगेंगे? हजारों नहीं, लाखों करोड़ रुपए लगेंगे, लाखों करोड़ रुपए लगेंगे। इस मुल्क में आज नौ राज्य के अंदर पूर परिस्थिति बनी हुई है, पूर परिस्थिति, फ्लडिंग, नाइन स्टेट्स, कर्नाटका में सत्रह डिस्ट्रिक्ट्स, केरला में आठ डिस्ट्रिक्ट्स, उत्तराखंड, छत्तीसगढ़, राजस्थान, गुजरात। आप रोज न्यूज़पेपर और टीवी देख रहे हो। इसके लिए लाखों लाखों करोड़ रुपए केंद्र सरकार को देना पड़ेगा। मगर ये केंद्र सरकार की इकोनॉमिकल बैड परफॉर्मेंस की वजह से इनके पास पैसे नहीं है और इसीलिए ये लोगों की दिशा भूल कर रहे हैं। भाषा पे, प्रांत पे, मजहब पे, लिंचिंग के मसले, राम जन्मभूमि, बाबरी मस्जिद, ये जो सेंसिटिव और इमोशनल मुद्दे हैं जिससे इस मुल्क का और लोगों का कोई फायदा नहीं होने वाला है, ऐसे मुद्दों को ये हाथ लगा करके लोगों की दिशा भूल कर रहे हैं। आपको हमको सावध होना पड़ेगा और इस देश की तरक्की के लिए जो बड़ी मुश्किल से ये जो आज़ादी मिली है, इस आज़ादी को अगर आपको हमको कायम रखना है, इकोनॉमिकल ग्रोथ होना चाहिए। हमारे बच्चों का भविष्य, मुस्तकबिल जो है वो ग्रोथ पर है, एजुकेशन पे है, सर्वधर्म समभाव पे है। मैं आप सभी लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ, आप सभी लोगों को बहुत सारी शुभकामनाएं देता हूँ। जय हिंद, जय महाराष्ट्र, जय भीम।